अब जवार की प्रक्रिया को हम देखते हैं तो सामानने रुप से जब पृत्वी, चंद्रमा और सूर्य ये जब एक दिशा में आ जाते हैं यानि पृत्वी के एक तरफ ही सूर्य और चंद्रमा जैसा आप यहाँ पर देख रहें बच्चों पृत्वी के एक तरफ चंद्रम बीच में है और दूसरी तरफ सूर्य है तो इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है यह प्रक्रिया यूति कहलाती है conjunction यह यूति इसे हम कहते हैं सामान नियरूप से इस प्रकार की यूति जो होती है यह अमावस्या के दिन होती है और इसमें सूर्य और चंद्रमा दोनों की आकर्षन शक्ती का प्रभाव पड़ता है तो इस समय दीर घज्वार आते हैं और यही जो यूती होती है जिसमें चंद्रमा बीच में होता है तो सूर्य ग्रहन आपने सुना होगा हरमा उस्या को नहीं आता कोई विशेश परिस्थिती में जब प्रित्वी चंद्रमा और सूर्य एक सीध में आते हैं तो सूर्य ग्रहन की भी स्थिती आती पर हमेशा नहीं होती दूसरी जो इस्थिती है उसको हम वियूती कहते हैं अपोजिशन या वियूती कहते हैं वियूती पूर्णिमा के दिन होता है इसमें पृत्वी बीच में होती है इसके एक तरफ चंद्रमा और दूसरे तरफ सूर्य होता है इसमें भी दोनों सूर्य और चंद्रमा की आकर्शन शक्ति तीवर हो जाती है और इस समय भी उचे जवार महसूस होते हैं ये उच्च जवार लगभग सामानी जवार से 20 से 30 प्रतिशत उचे होते हैं दूसरी जो स्थिती होती है जब सूर्य, चंद्रमा और प्रित्वी ये इसमें प्रित्वी बीच में होती है, एक तरफ चंद्रमा और दूसरे तरफ सूर्य होता है लेकिन ये समकोन की स्थिती में होते हैं, तो अब लगुजवार उत्पन होता है, लगुजवार सामाने जवार से लगभग 20-30 प्रतिशत कम स्थिती लगुजवार की होती है ये समाने रुप से अश्टमी कृष्णपक्ष और शुक्लपक्ष की अश्टमी की जो तिथी होती है इस तिथी में निम्नजवार उत्पन होते हैं बच्चों जवार के जो आने का समय होता है ये वैसे तो हम कहते कि दिन में दो बार आउसतन जवार आते हैं लेकिन चुकि जैसा मैंने अभी बताय था कि पृत्वी अपने आक्ष पर जो घूम रही है ये 24 घंटे में चक्कर लगाती है और चंद्रमा पृत्वी का चक्कर इसके साथ साथ लगा रहा है चंद्रमा का समय अलग है चंद्रमा बड़ी तेजी से पृत्वी के चारो तरफ घूम रहा है और ये लगभग 27.5 दिन में पृत्वी का चकर लगाता है तो इस प्रकार से आप यहां पर देख सकते हैं कि जिस पहले मानली जीए ये जो बिंदु है यहां से पृत्वी घूम रही है कोई भी तट आप मानली जीए कि एक गुजरात का तट है और इस तट से पृत्वी ये चंद्रमा के समक्ष है और पृत्वी अब यहां से घूम रही है उस समय यहां पर ज्वार की स्थिती थी लेकिन जब पृत्वी पूरी घूम करके 24 घंटे में जब उसी बिंदू पर आती है तो चंद्रमा थोड़ा सा आगे सरग गया होता है कितना आगे सरग्या होता है वहां तक पृत्वी को पहुँचने में चंद्रमा की सीध में वहक्षेत्र आने में लगभग 52 मिनट का समय अधिक लगता है अर्थात जवार जवाते ये पूरे बारह 24 घंटे में पूरे नहीं आते बलकि एक ही स्थान पर जो 24 घंटे में जो दूसरा जवार आता है वो पूरा 24 घंटा नहीं बलकि 24 घंटे और 52 मिनट की अवधि लेता है इसमें जो पृत्वी के जो 52 मिनट पूरा सरकने के बाद पृत्वी जब चंदर्मा के निकट पहुच रही है अर्थात हम जवार आने के समय को इस प्रकार समझ सकते हैं जिसमें हम 24 घंटा 60 घंटा दो बटे पचपन ये दो बटे पचपन क्या है जब पृत्वी पूरा 24 घंटे में अपना एक चकर पूरा करती है और चंदर्मा उतने समय में थोड़ा सा आगे याने यदि चंदर्मा का पूरा चकर को पचपन हिस्से में बाट दिया जाए तो वो दो हिस्सा आगे सरक चुका है दो बटे पचपन हिस्सा आगे सरक चुका है इसलिए इस सूत्र के माध्यम से हम जवार का अकलन करते हैं तो बावन मिनट लगभग अधिक लगते हैं दो 24 घंटे में आने वाले दो जवार के बीच में इस प्रकार से जो बारा घंटे में जवार आता है उसमें 26 मिनट का अंतर होता है बारा घंटे 26 मिनट विप्रीत दिशा में जवार आ रहा है इसमें अंतर होता है और भाटा की स्थिती जो होती है वह 6 घंटे 13 मिनट की होती है तो इस प्रकार से प्रत्येक जवार जो है ये दिन में जो एक निश्चित समय का जवार है वह मान लिजिए कि किसी ख्षेत्र में जवार का जो समय है वह सुबह 4 बजे का था उसके विपरीत दिशा में जो जवार आ रहा है वह शाम के चार बजे का होगा और प्रित्री घूम करके उसी जगह दूसरे दिन जब पहुँच गई तो वहाँ पर जो जवार की अवधी होगी वह 4 बजे की नहीं बलकि थोड़ा सा आगे सरक के चार बज़ के बावन मिनट की होगी वैसे ही जो विपरीत दिशा में जो जवार था वो थोड़ा सा आगे सरक चुका है तो चार बज़े नहीं था बलकि चार बज़ के 26 मिनट पर आया था और जहां पर भाटा की स्थिति है वो 6 घंटे 13 मिनट की अवधी में यहां पर भाटा आता है तो बच्चों ये जवार और भाटा के संबंध में जो कुछ तकनीकी बाते हैं वो कुछ इस प्रकार से होती है जवार कई प्रकार के होते हैं जैसे दीर घजवार, स्प्रिंग टाई दीर घजवार क्या है जब सूर्य की आकर्शन शक्ती, सूर्य और चंद्रमा की आकर्शन शक्ती मुख्य रूप से चंद्रमा की होती है और सूर्य इसमें सहायक होता है तो जब चंद्रमा की आकरशन शक्ति और सूर्य की आकरशन शक्ति मिल करके पानी को खीचती है तो ये दीर घजवार होते है जैसा बच्चों अभी मैंने बताया कि यूती और वियूती का जो समय होता है कंजंग्शन और अपोजीशन का अर्थात पूर्णिमा और अमावस्या का जो समय होता है इस समय दीर घजवार आते हैं दीर घजवार मतलब सामान्य जवार से 20 से 30 प्रतिशत ये जवार अधिक होते हैं वैसे ही दूसरा जवार जो होता है उसे हम लगु जवार कहते हैं नीप टाइट लगु जवार अभी बताया था बच्चों जब चंद्रमा प्रित्वी और सूर्य ये समकोन की स्थिती में आ जाते हैं तो इससे लगु जवार की उत्पत्ती होती है लगु जवार का तात्पर ये क्या है ये सामान्य जवार से 20 से 30 प्रतिशत कम होते हैं ये जो लगु जवार होते हैं इस समय समान्य रुप से जो क्रिश्न पक्ष और शुकल पक्ष की सब्तमी अस्टमी की जो तिथी होती है प्राया अस्टमी होती है इस तिथी में लगु जवार आते हैं तो ये समकोंड की जो स्थिती होती है इसे क्वेडर रेचर के नाम से जाना जाता है ज्वार के और भी प्रकार है जैसे अपभू और उपभू ज्वार अपभू और उपभू का भी मैंने उलेख किया है बच्चों कि जब चंद्रमा अपने अंडाकार कक्ष में प्रित्वी का चक्कर लगा रहा है जब प्रित्वी के निकट चंद्रमा होता है तो निकट होने से उपभू ज्वार आता है और जब चंद्रमा दूर रहता है तो अपभू ज्वार आता है इसे एपोगियन या पेरिगयन टाइड के नाम से हम जानते हैं तीसरा जो ज्वार का प्रक्रार है अगला ये होता है अयन वृत्ति ज्वार या भूमध्य रेखी ज्वार इसे कहते हैं ये अयन वृत्ति ये भूमध्य रेखी ज्वार का संबंध सूर्य के उत्तरायन और दक्षिनायन के स्थीति से होता है जब उत्तरायन और दक्षिनायन में सूर्य जब करकरेखा या मकररेखा पर सीधा चमकता है प्रत्यक्ष होता है और उसके कारण जो ज्वार उत्पन होते हैं ये अयन वृत्ति ये ज्वार कहलाते हैं इसके अलावा दिन की आवधी के अनुसार भी हम ज्वारों का वर्गी करण करते हैं यहाँ पर जो ज्वार होते हैं इसमें सबसे पहला जो है ये है दैनिक ज्वार डेली टाइट्स या इसको डायरनल टाइट्स भी कहते हैं ये दिन में प्रती 12 घंटे में ज्वार की जो अवधी होती है 24 घंटे में जैसे मैंने अभी बताया कि 24 घंटे 52 मिनट या 12 घंटे की अवधी में 12 घंटे 26 मिनट की जो अवधी में रोज ज्वार आते हैं ये दैनिक ज्वार कहलाते हैं दूसरा जो ज्वार है अर्ध दैनिक ज्वार सेमी डेली टाइट्स हम इसे कहते हैं अर्ध दैनिक जब दिन में दो बार ज्वार की स्थिती निर्मित होती है बार गंटे में तो बार गंटे में इसकी अवधी बार गंटे और 26 मिनट की होती है तो ये अर्ध दैनिक ज्वार क मिश्रित ज्वार जिसमें दैनिक अर्धदैनिक दीर्ग लगू सभी ज्वारों का सम्मिश्रन होता है कोई भी ज्वार आते हैं तो इस प्रकार के ज्वार को मिश्रित ज्वार कहते हैं बच्चो ये ज्वार के बारे में आपने कुछ बाते सुनी हैं। बच्चो क्या आप जानते हैं कि विश्व में जो सबसे उचे ज्वार आते हैं। ये कनाडा के पास में नावास कोशिया कक्षेतर उसके पास में एक है फंडी की खाडी। आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चो चित्र में फंडी की खाडी। इस खाडी में विश्व के सबसे उचे ज्वार आते हैं। दिन में चार बार दो दीर्ग और दो लगु ज्वार यहाँ पर आते हैं। इस ज्वार का जो समय हैं वो दिन में चार बार आते हैं तो हर छै घंटे में पानी के चड़ने और उतरने की क्रिया यहाँ पर निरंतर जारी है। बच्चों यहाँ पर जो ज्वार आते हैं इसमें ज्वारी तरंगे यह 15 से 16 मीटर तक उपर उठती है। अर्थात प्रती घंटे यदि हम इसके उपर उठने की गती देखें तो लगभग 2.4 से 2.5 मीटर की गती से यह उपर उठती है। तो यह विश्व का सबसे महत्वपूर्ण ज्वार का क्षेत्र है। लेकिन विश्व का सबसे छोटा ज्वार, सबसे निचला ज्वार का जो क्षेत्र है। यह भारत का जो पश्चिमी तठ है। यहाँ पर गुजरात में ओखा तठ। आप देख सकते हैं बच्चे हैं चीतर में ओखा तठ। यहाँ पर सबसे छोटा ज्वार आता है। इसकी सामान ने उचाई तीन से चार मीटर तक ही होती है। तो बच्चो यह तो ज्वार के कुछ उदाहरन मैंने आपको बता है। आपको पता होगा कि ज्वार हमारे जीवन के लिए बहुत महतोपूर्ण है। मानव जीवन के लिए, मानवी क्रियाओं के लिए इसका महतो बहुत अधिक है। इसका क्या प्रभाव पढ़ रहा है जिससे हम इसके महतो को महसूस करते हैं। तो जैसा मानव जीवन के लिए, मानव के समाज के लिए महतोपूर्ण है। क्या है। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि जब जिस खेत्र में वैसे तो आपको जवार जो आते हैं। जहां पर विस्त्रित मघनतर होते हैं, वहां अधिक ज़वार आते हैं, और ये जो ज़वार होते हैं मघनतर्टों के करण यहां पर कई बार नदियों द्वारा कुछ पदार्थ लाकरके, इन का जमाओ हो जाता है, सागर और भी उथले हो जाते हैं, तो जब जवार आते हैं तो ये इन तत्वों को बहा करके सागर की और ले जाते हैं तो इससे जो सागर का जल है इसकी उत्रापन कम हो जाता है और व्रिद्धी होने से क्या होता है सुगंता से जलियान अंदर तक आ जाते हैं कई बार जैसे सागर के कारे में पढ़ा था कि सागर अपने किनारे में रोधिकाएं, बेरियर्स का जमाव करते हैं लेकिन जब जवार आते हैं तो कई बार ये बेरियर्स को बहा कर ले जाते हैं ये रोधी का मतलग क्या होता है ये जहाजो के मार्ग में भी रोज उत्पन न करें जहाजो को आने से रोकती है लेकिन जब जवार आते हैं तो जवार की लहरे तरंगे इनको पीछे ले जाती है और रोधिकाएं नश्ट हो जाने से जहाज आसानी से अंदर तक आते हैं फिर नदी या खाड़ी में नदियों के द्वारा लाए गए जो तलचट होते हैं इसका भी बहुत अधिक जमा होता है बहुत से आउशिष्ट पदार्थ इस क्षेतर में जम जाते हैं तो जवार इन बदार्थों को भी हटा करके मार्ग को साफ करते हैं या मार्ग को सुलब बनाते हैं कई प्रकार के पंक भी इसक्षेतर में जमते हैं तो ये पंक भी जवार के माध्यम से सागर की तरफ धकेल दिये जाते हैं बच्चो जवार के कारण जो ताटर रेखा में समोच्च रेखाएं जो बनती है ये समोच्च रेखाएं भी नेरंतर परिवर्तित होती रहती है इसके अलावा अब जवार का कुछ आर्थिक महतो भी हम जाने जवार का अर्थिक महतो भी जाने तो बहुत से ऐसे देश है जिन्होंने इस जवारी तरंग को विद्यूत के रूप में परिवर्तित किया है तो ये देश मुख्य रूप से स्युक्तराज अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, इटली, यूनाइटेड किंग्डम, कनाड़ा, रूस, चीन, आदी है ये जो देश है ये जवारी तरंगों से विद्यूत उत्पादन की प्रक्रिया कर रहे हैं बच्चों के आप जानते हैं कि प्रथम जवार शक्ती से विद्यूत उत्पादन के लिए जो इस्टेशन बना था सन 1966 में फ्रांस में ये पहला इस्टेशन बना था जिससे विद्यूत उत्पादन किया जाता है अब तो भारत में भी जो पश्चिम बंगाल में सुन्दर बन केक्षेत्र में दुर्गा दुवानी एक स्टेशन बना हुआ है और यहां से जोरी तरंगों के माध्यम से लगभग तीन मेघावाट विद्यूत उत्पन किया जाता है तो बच्चों जोर के बारे में इतना परियाप्त है